को लोगों ने नकार दिया था, आयुर्वेदिक पद्धति को नकार दिया था, अब फिर सभी ने चालू लागू कर लिया है, क्योंकि विदेश के देखा देखी शुरू हो गया था अपने देश में। लेकिन अब लोग कहाँ से है? हमारे पूर्वज से ही योग है, ऋषि मुनियों की देन है। आज देखिए हम लोग योग करते हैं, कितने स्वस्थ होते हैं। कोरोना में भी आप लोग देखा होगा, योग से ही हमने स्वस्थ हुआ। और धरती माँ को बचा ही लगेंगे तो हम लोग सांस नहीं ले पाएंगे, जीवित नहीं रह पाएंगे। ताकि हमारी धरती सुरक्षित रहे, साथ में हम लोग जीवित रहें। और मेरा सभी टीचर से आग्रह है कि आप लोग भी जहाँ रहते हैं, कहीं भी आप लोगों को जमीन दिखे तो आप लोग एक एक पौधे अपने नाम से लगाइए। और हमारे एम सी डी से योजना भी है, यदि आप लोग अपने नाम से एक एक पेड़ लगाएंगे तो हम नेम प्लेट का ट्री गार्ड देंगे। और उसके साथ साथ कल्प वृक्ष का नाम आप लोगों ने सुना होगा, जो स्वर्ग लोक में होता था, इंद्र के पास होता था, वो कल्प वृक्ष आज तक हमारे पास है, हमारे नर्सरी में है, हमारे Edmc में है। चंदन के वृक्ष, रुद्राक्ष के वृक्ष, कपूर के वृक्ष और कत्था का वृक्ष। बहुत लोग हम लोगों ने देखा भी नहीं होगा ये किस तरह का वृक्ष होता है। लगाना है अपने घर के आसपास, मुझसे आके संपर्क करें, मैं आप लोगों को पौधे भी उपलब्ध करवाऊंगी, साथ में आपके नाम का ट्री गार्ड भी उपलब्ध करवाऊंगी। आप मेरा व्हाट्सएप नंबर पर भेज दीजिए, मुझे लगता है सभी के पास व्हाट्सएप नंबर होगा।
फूल लगते हैं?
हाँ, फूल लगते हैं इसमें।
लंबा फूल आएगा, लंबा
टिकोमा का है, पीला फूल आएगा।
जो तुम्हारे हाँ हाँ, जामनी से ही
से सुंदर सुंदर।
जामनी से, हाँ जी हाँ जी, इंडिका प्लस रजनी।
आ जाओ मैडम, पास पास कम से कम खड़े हो जाओ।
इंडिका प्लस रजनी का ये पेड़ लगाया जा रहा है IndraJha के द्वारा।
नमस्कार, मैं हूं कविता उपाध्याय और आप हैं Bharat Tv के साथ। हम दिलशाद कॉलोनी वार्ड में हैं और यहां पर यहां की निगम पार्षदा IndraJha जी हैं और स्कूल के अंदर यहां पर वृक्ष वृक्षारोपण का कार्यक्रम तो हो ही रहा है, लेकिन स्वतंत्रता दिवस किस तरीके से मनाया जा रहा है खुद निगम पार्षद जी से जानते हैं। मैम, बहुत बहुत स्वागत है आपका और स्वतंत्रता दिवस की बधाई भी। कैसे मना रही हैं स्वतंत्रता दिवस आप?
कविता जी, आज पचहत्तरवां
आज़ादी का स्वतंत्रता दिवस हम मना रहे हैं, उसके लिए कितने महापुरुष, अनगिनत महापुरुषों का बलिदान हुआ। आ, अभी भी जो आप मुझे इंटरव्यू ले रही हो, आज भी हमारे जवान बॉर्डर पे हैं, हमारे सिपाही रोड पर हैं।
जी। जी।
उन्हीं की बदौलत आज हम आज़ादी मना रहे हैं, पंद्रह अगस्त मना रहे हैं। तो मैं सबसे पहले उनको नमन करती हूँ, जो आज वो नहीं होंगे तो हम लोग पंद्रह अगस्त नहीं मना पाएंगे। और आपको मैं बताना चाहती हूँ कविता जी,
जी।
आज़ादी तो हमें पचहत्तरवां साल है, लेकिन पूरे देश की आज़ादी नहीं मिली थी।
जी।
अगस्त महीना हमारे लिए बहुत शुभ दिन है।
जी।
पिछली साल पाँच अगस्त को हमें आज़ादी मिली जम्मू कश्मीर की।
बिल्कुल ठीक है।
जम्मू कश्मीर में क्या था, उनका अलग निशान, अलग संविधान, अलग प्रधान, पूरा इंडिया अलग, लेकिन जम्मू कश्मीर का अलग था। तो मैं अपने माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को सत सत नमन करती हूँ। और मैं भगवान से प्रार्थना करती हूँ दीर्घायु बने और बार बार प्रधानमंत्री बन के आए, ये इस तरह का इतिहास रच दे जो आज के दिन में यदि आप लोग चाहो तो जम्मू कश्मीर में भी अपना ज़मीन खरीद लेंगे, मकान खरीद के रह सकते हैं, वहाँ की बेटियों से शादी कर सकते हैं, वहाँ की बेटे से शादी कर सकते हैं।
जी। जी।
लेकिन पहले ऐसा नहीं था। पहले था जो जो जम्मू कश्मीर की बेटियाँ अदर स्टेट में शादी करेगी तो उनको बेदखल किया जाएगा, बेटे को भी बेदखल किया जाएगा। लेकिन मैं नमन करती हूँ अपने माननीय प्रधानमंत्री जी के, जो इस तरह का योजना बनाकर तीन सौ सत्तर वो हटाकर पूरे देश की आज़ादी कर दी। जो एक प्रधान
मैम मैम जी, नमो ऐप की अगर हम बात करते हैं तो युवाओं में ख़ास तौर पर नमो ऐप को लेकर के जागरूकता है और लोग बहुत ज़्यादा उसको डाउनलोड भी कर रहे हैं, इंस्टॉल भी कर रहे हैं। उस पर आपका क्या कहना है? खास प्रधानमंत्री से लोग रूबरू हो रहे हैं उसके माध्यम से।
बिल्कुल मैं आपके माध्यम से कहना चाहती हूँ, जो नमो ऐप किसी पार्टी का नहीं है, मैं कहती हूँ सभी ऐप डाउनलोड करें।
जी।
जनहित की योजना है उसमें, जो गरीबों के लिए, मीडियम वर्गों के लिए, अमीरों के लिए, सभी के लिए योजना है।
ठीक है।
और डायरेक्ट हम प्रधानमंत्री से अपना बात पहुंचा सकते हैं, कोई सुझाव हो तो उनको हम दे सकते हैं। तो मेरा यही है, नमो ऐप सभी जितने हैं हमारे यहाँ जो बहनें हैं, खुद भी खुद भी डाउनलोड करें, साथ में अपने परिवार के लोगों को भी डाउनलोड करवाए और अड़ोसी पड़ोसी को भी जागरूक करे जो नमो ऐप डाउनलोड करें।
बिल्कुल मैम, डिजिटल इंडिया के तहत अगर बात करें मोदी सरकार की तो बहुत कदम उठाया जा, जा गया है। प्रॉपर्टी टैक्स भी इस समय पर ऑनलाइन जमा हो रहे हैं। क्या कहना है, आपने लगातार कैंप भी लगाए हैं, लोगों को जागरूक भी किया है, लेकिन आपकी तरफ से क्या कहना है प्रॉपर्टी टैक्स को लेकर के, किस तरीके से?
बंद करो। मैं कहना चाहती हूँ जो डिजिटल इंडी मतलब इंडिया बनाने के लिए प्रधानमंत्री जी हंड्रेड परसेंट उन्हीं का एफर्ट है, क्योंकि पहले जो बीच में जो रहता था बिचौलिया वो कुछ न कुछ कर जाते थे, लेकिन अब डिजि डिजिटल के माध्यम से किसी से हमें मतलब नहीं है।
जी। जी
चाहे देखिए प्रॉपर्टी टैक्स हम जमा करते हैं उसमें भी डायरेक्ट हम कर सकते हैं, घर बैठे ही हम कर सकते हैं।
बिल्कुल ठीक है,
कोई भी मतलब जैसे नहीं लगनी पड़ती, लाइसेंस के लिए हम घर बैठे लाइसेंस बना सकते हैं।
लंबी लाइनें नहीं लगनी। जी जी।
मतलब जितने भी जैसे मृत्यु प्रमाण पत्र घर बैठे हम बना सकते हैं, जितने भी जन्म से लेके मृत्यु तक जितने भी काम होता है आप घर बैठे डिजिटल कर सकते हैं।
बिल्कुल।
आज जिनको कोई परेशानी है मेरे पास आए, मैं उनको उस विभाग के अपने अधिकारी को बुलाकर उनको मैं समझा दूंगी।
बिल्कुल ठीक है। आपसे बात करेंगे मैम वृक्षारोपण की भी, इनसे बात करने से पहले बात करेंगे वृक्षारोपण की।
हाँ,
आपने कहा विभिन्न प्रकार के वृक्ष आप दे रही हैं, दान कर रही हैं।
ये ये कविता जी मैं आपको बताना चाहती हूँ, हमारा एम सी डी की प्रोग्राम है, उनके माध्यम से जो आप अपने घर के सामने जहाँ जगह है वहाँ वृक्ष लगाइए अपने मनपसंद के। आपको हम ट्री गार्ड में आपका नाम लिखकर नेम प्लेट देंगे और पालक आपको बनाएंगे, इसकी देखरेख भी आपको करना है, समझे ना।
ठीक है,
क्योंकि वृक्ष नहीं लगाएंगे हम, पेड़ पौधे नहीं लगाएंगे तो हमारी धरती माँ नहीं बचेगी। आ, आपने देखा होगा कोरोना टाइम में क्या हाल हुआ, हम ऑक्सीजन से ही तो आ, हमारे साथी, हमारे परिवार के लोग, हमारे कर्मचारी, हमारे अधिकारीगण स्वर्ग लोक सिधार गए।
बिल्कुल ठीक है।
तो इसीलिए जितना वृक्ष हम लगा सकते हैं तो उतना वृक्ष लगाएंगे तो लोक कल्याण के लिए, धरती माँ के लिए बहुत ही लाभकारी होगा। हमारे पास कल कविता जी कल्प वृक्ष, जिसका नाम आपने स्वर्ग लोक में सुना होगा, जो इंद्र भगवान के पास वो वृक्ष रहते थे, वो कल्प वृक्ष भी है, रुद्राक्ष के भी वृक्ष है, कत्था का भी वृक्ष है, कपूर का भी वृक्ष है और चंदन का भी वृक्ष है।
जी जी जी
तो मैं आपके माध्यम से अपने वार्ड के सभी नागरिकों से कहना चाहती हूँ कि जहाँ भी जगह मिले आप मुझसे संपर्क करके मेरे से आप पौधा ले, और साथ में मैं ट्री गार्ड भी दूंगी नेम प्लेट के साथ।
बिल्कुल ठीक है। मीनाक्षी जी, क्या कहना है, IndraJha जी की तबीयत ना थोड़ी सी आज ठीक नहीं है, उसके बाद भी लोगों के बीच में आई हैं और सेवा कर रही हैं, क्या कहना चाहती हैं इनके लिए?
इंदिरा जी की तबीयत ठीक हो या ना हो, कोरोना काल में भी जब इनको कोरोना हुआ था तब भी इन्होंने अपनी पूरी जिम्मेवारी से अपने कर्तव्य का पालन किया और आज भी आपके समक्ष उपस्थित हैं।
जी जी।
तो स्वस्थता या अस्वस्थता इनके लिए कुछ मैटर नहीं करती, कार्य ही पूजा है।
जी
तो जैसे पूजा को हम नियमित रूप से करते हैं, इसी तरह से ये अपने काम को पूजा की तरह पूरा ईमानदारी और निष्ठा से कर रही हैं।
बिल्कुल ठीक है। ऐसे में यहाँ की जो प्रिंसिपल मोहतरमा हैं उनसे भी बात कर लेंगे। और सबसे पहले तो मैम ये पूछूंगी कि क्या कहना है IndraJha जी के लिए, जो कि लगातार इन्होंने पाँच साल यहाँ पर दिए हैं, लगभग पाँच साल का समय होता जा रहा है, क्या कहना है, कैसा व्यवहार और कैसा काम इनका रहा?
नमस्कार। सबसे पहले मैं आपको स्वतंत्रता दिवस की बधाई दूंगी।
मैम मैम
और हाँ, और मैं ये कहूँगी कि मैडम का हमें पूरा सहयोग रहता है।
आपको भी।
जब से मैडम यहाँ पे बनी है, लगभग मेरा इनका कार्यकाल बराबर रहा है एक तरह से, पर इन्होंने हमें स्कूल को सपोर्ट दिया है। जब हमें इनको ज़रूरत थी इन्होंने किया हमें, जिस चीज़ की भी है हम इनसे अपनी प्रॉब्लम शेयर करते हैं। और अभी आपको मैं बता दूं कि हमारा स्कूल जो है स्मार्ट क्लासेस शुरू हो रही हैं यहाँ पे।
अच्छा।
हमारा सामान आ चुका है, इंस्टॉल हो गया है और जल्दी ही वो हम मंडे से काम शुरू हो जाएगा उसका। और एक और फेकल स्लज डिस्पोजेबल प्लांट भी लग रहा है हमारे स्कूल में। वो एक नई टेक्निक है और उसको हमारे यहाँ स्कूल में लगाया जा रहा है। अभी तक वो पब्लिक टॉयलेट्स में ही किया गया है और हमारे स्कूल में भी ये काम शुरू हो गया है।
जी बिल्कुल ठीक है।
ठीक है, तो अब जल्दी पूरा हो जाएगा वो।
मैम, IndraJha जी का सपोर्ट कितना रहा? कभी ऐसा भी वक्त आया होगा कि इंस्टेंट में आवाज़ लगाई और मैम आई होंगी, क्या ऐसा सच है?
हाँ बिल्कुल मैडम, इनका मैडम का सपोर्ट हमें बहुत ज़्यादा रहा है और कभी भी एनी टाइम, मतलब इन्होंने हमें स्पेशली बोला हुआ है कि इवन आधी रात को भी करेंगे तो वो हमेशा हमारे लिए रेडी हैं और इन्होंने हमेशा सपोर्ट किया है हमें, चाहे अ, स्कूल से रिलेटेड कोई भी अ, हमारा ये क्षेत्र है या इंफ्रास्ट्रक्चर है या हॉर्टिकल्चर है, कोई भी चीज़ है उसमें ये हमेशा रेडी रही है हमारे लिए।
जी। आज वृक्षारोपण का कार्यक्रम भी यहाँ पर हो रहा है।
हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल।
अ, कोरोना काल में खासतौर पर कितना इम्पोर्टेंट था प्लांटेशन, अगर कुछ कहना चाहें तो?
ये स्पेशली मैडम कोरोना काल में तो आपको मालूम है कितना मुश्किल दौर रहा है वो, शायद उसको कोई भी नहीं भूल सकता।
जी जी
आ, बहुत ज़्यादा मुश्किल वक्त रहा है वो। और उसमें प्लांटेशन आपको मालूम है प्लांट्स हमारे लिए कितना फ़ायदेमंद हैं, तो उसमें तो कोई दो राय नहीं है। और प्लांट्स जो हैं हमें चाहे मेडिसिनल प्लांट्स हैं, तो हमारे हमने यहाँ पे इको क्लब का भी किया है, जहाँ पे हमने किचन से रिलेटेड कोई प्लांट है या फिर मेडिसिनल प्लांट है आ, या एयर प्यूरीफायर के लिए है, तो उसके लिए भी हमने यहाँ पे लगाए हैं।
ठीक है। तो आपको प्लांट्स की प्रोवाइड किए जा रहे हैं इंदिरा जी की तरफ से?
बिल्कुल बिल्कुल मैडम, बिल्कुल बिल्कुल प्रोवाइड किए जा रहे हैं।
जी
आज भी आए हैं, एक टीचर को पांच प्लांट लगाने हैं, तो आज भी आए हैं प्लांट, अभी तैयारी है इस चीज़ की।
जी जी जी।